आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी मेरा और मेरी फामिली का एक बहुत ही फेवरेट चॉकलेट केक जो की है चॉकलेट मूस केक टेक्षर में तो आप देखे रहे हो कि कितना एकदम स्मूध वेलविटी है ये बहुत ही जादा यमी बनता है सॉफ्ट स्पॉंजी केक और साथ में क्रीमी वेलविटी चॉकलेटी मूस बहुत ही जादा पसंद आएगा आपको और स्मूज में हम कोई अगर-अगर कोई जालेटीन भी यूज नहीं करेंगे बहुत ही आसान और सिंपल सी रेसिपी है तो चलिए फटा-फट से से शुरू कर लेंगे तो सबसे पहले हम अपना चॉकलेट केक बनाएंगे आ इसके लिए न मैं आज बिस्किट के साथ केक बना रही हूँ जिसके लिए मैंने 120 ग्राम ओरियो बिस्किट लें है आप इसकी जगा अपना मन पसंद कोई भी और चॉकलेट बिस्किट ले सकते हो तो इन बिस्किट को अब हमें ग्राइंडर जार में डालेंगे और इसे ग्राइंड करके इसका पावडर बना लेंगे अचा मैं इसमें एक बड़ा चमत चीनी भी आड़ कर रही हूं यह मैं पहले डालना भूल गई थी तो बस इन दोनों को अच्छे से पीस लेना है तो बिस्किट का पावडर को उल्टा करके रखतेंगे और इसे उपर से ढखके मीडियम फ्लेम के उपर दस मिनट तक गरह होने देना है इसी तरह से अवन को आपको बानेटी डिग्री पर दस मिनट तक प्री हीट करना है और मोल्ड को भी तायार कर लेंगे तो इस केक के लिए ना मैंने यहां पर यह छे इंच का एक लूज बॉटम मोल्ड लिया है जिसके जो प्लेट है नीचे की वो अलब हो जाएगी तांकि बाद में इस मूज केक को दी मोल्ड करना एजी हो बठाओ अगर आपके पास ऐसा मोल नहीं है तब उस केस में आप यह वाला केक कैसे बनाओगे उसके सारी डिस् पावडर हमने बनाया था ना इसमें हम डालेंगे एक ती हाई कब दूद और इसे थोड़ा-थोड़ा करके इसमें आइड करना है और अच्छा से मिक्स कर लेना है तो बस इसी के साथ बेकिंग पावडर ना हो तो आप इसमें आथा चोटा चमच इनो भी डाल सकते हो तो मि दालेंगे अपने इस ग्रीस किये हुए मोल्ड में मोल्ड को थोड़ा टाप कर लेंगे तो बस मोल्ड भी तायार है और इधर ये कडाही भी अब काफी अच्छा से गरम हो गई है तो अब हम अपने मोल्ड को इसमें रख देंगे और इसे ओपर से धखके लो मीटियूम के उपर इसे बेक करेंगे तक्रीबर 15-20 मिनट तक ये जो टाइमिंग्स है ये थोड़ी से आगे पीछे हो सकती है तो एक बार 12-13 मिनट के बाद आप इसे जरूर चेक करिएगा और आवन के लिए आपको इसको प्री हीटेड आवन में 180 डिग्री पर बेक करना है तक्रीबर 15 से 20 मिनट तक या तब तक जब तक ये टूथफिक बलकुल क्लियर ना जाए तो इस केक को रखें मुझे पूरा 18 मिनट हो गए हैं अब हम इसे एक बार सेंटर में टूथपिक को इंसर्ट करके चेक कर लेंगे तो आप देखरों कि तूथपिक बलकुल क्लियर है इसका मतलब इसके बाद चाहो तो नॉर्मल मोल्ड यूज़ किया है तो उल्टा करोगे केक को तो ये तब भी असानी से बाहर आ जाएगा नहीं तो प्लेट के थुरू भी निकाल सकते वापस है तो ये बटर पेपर भी हटा देंगे और इसी के साथ हमारा ये बिसकेट से बना हुआ आप देख रहे हो कि कितना सॉफ्ट टेक्शर है इसका अचा इस तरह से चाहो तो बिसकेट वाला केक बना सकते हो नहीं तो नॉर्मल मैदे से जो केक बनाती हो मैं पहले अपनी रेसिपीस में वैसे भी बना सकते हो इसके लिए आप तो बस हमारा ये बेसिक स्पॉंज केक चाहर हो गया है अब इससे बनेगा चॉकलेट मूस केक जिसके लिए वापे से इस केक को मैंने इसी मूल में डाल दिया है अब की बाद नीचे का बटर पेपर हटा दिया और मूल को थोड़ा साफ कर लिया था अचा अब हम सबसे पहले इसके साइड्स पे बटर पेपर लग आदेंगे इसमें तो हमारा ये मूल तायार हो गया है अब हम बनाएंगे इस चॉकलेट केक की जान जो की है चॉकलेट मूस तो इसके लिए सबसे पहले एक स्वास पान में मैं यहां ले रही हूं डेड़ कब दूद ये नॉबला हुआ दूद है जो अभी रूम टेम्परे नॉर्मल रेगुलर वाइट हो गई उसके मैंने और इसमें क्रीमीनेस आड़ करने के लिए अब मैं इसमें थोड़ी सी मलाई आड़ कर रही हूं तो तक्रीबं तीन बड़े चमच मैंने यहां पर ताजी मलाई ली है जो दूद को बालने के बाद उसके उपर लेयर आजात यह saucepan रखे न इसे हम लगाता चलाते रहेंगे और low flame के ऊपर इसी तरह से चलाते हुए तब तक पकाएंगे जब तक कि यह जो mixture है यह एकदम थिक और क्रीमी हो जाएगा और जब आप इसे चलाएंगी न तो इसे sides चक और नीचे तक अच्छे से चलाना है तांकि cornflower sides पे ब मूज कितना एकदम थिक और क्रीमी हो गया है और वेलवेटी टेक्शर है इसका और आप देख्रेगों कि इसमें bubbles बन रहे हैं तो हमें इसे इतना पकाना है एकदम थिक consistency है इसकी liquid ही नहीं है बट थिक सी क्रीमी consistency है तो बस इसे के साथ हमारा यह क्रीमी मूज तायार हो गया पिटी लावा जैसा टेक्शर है इसका बहुत ही जादा ही हमें बनता है यह तो इस तरह से सारा मूज डाल देंगे हलका से से इवन कर लेंगे उपर से और पहले मैं इसे पांच मिनट के लिए इसी तरह से किचन काउंटर पर ही रखा रहने दूंगे ताकि यह थोड़ा सा होके रून टेम्पेशर पर आचा है और इसे फ्रिज में रख देंगे सेट होने के लिए कम से कम छे से आठ घंटे रखेगा अगर टाइम है तो सारी रात के लिए रखेगा ताकि मूज अच्छे से से सेट हो सके अचा क्योंकि मैंने इस मूज में कोई जैलेटन या कोई अगर-अगर आड नहीं किया है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप इसे सारी रात के लिए रखेगा मैंने सारी रात के लिए रखा इसे फ्रिज में यह अच्छे से सेट हो गया है अब हम इसे दी मूल्ड कर तो है ना बहुत ही जादा आसान ये खाने में इतना स्मूध वेलविटी और एकदम मुह में घुल जाने वाला बनेगा आपको बहुत ही जादा पसंद आएगा अचाहिए को स्लाइस में कट करने के लिए आप अपने नाइफ को हलका सा गरम कर लीजेगा चाहे गैस पर या फ बॉफ्ट और स्पॉंजी केक है और ऊपर से चॉकलेटी वेलविटी मूज बहुत ही जादा या में बनता है तो आप भी ट्राय करिए इस रेसिपी को और अगर आपको चॉकलेट पसंद है ना तो मेरी गेरेंटी है कि आपको ये बहुत ही जादा पसंद आएगी तो फटा